One nation one election ये आज की आवश्यकता है और ये इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश जैसे राज्य की दृष्टि से भी देखता हूं, बार बार इलेक्शन विकास के कार्यों में बाधा पैदा करती है।
क्या इम्पोर्टेंट और कोर इशू दो हज़ार चौदह से नहीं था, दो हज़ार तेईस में याद आ गया जब सत्ता हाथ से जा रही है।
एक राष्ट्र एक चुनाव को लेकर पक्ष और विपक्ष आमने सामने है। मोदी सरकार ने पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया है। सरकार इसके लिए संसद विशेष सत्र का आयोजन कर रही है। सरकार द्वारा अठारह सितंबर से बाईस सितंबर तक संसद का विशेष सत्र बुलाए जाने के एक दिन बाद यह कदम सामने आया है। एक राष्ट्र एक चुनाव लागू होता है तो इसका मतलब है कि पूरे भारत में लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के चुनाव एक साथ होंगे और मतदान भी एक ही वक्त पर होगा। लेकिन इसका इतिहास क्या है, आज इस पर हम बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मेघना सचदेवा। आप मुझे देख रहे हैं lokmat Hindi पर। तमाम देश दुनिया की खबरें और जानकारी भरी वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि ये वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच जाएं। उन्नीस सौ सड़सठ तक राज्य विधानसभाओं और लोकसभा के लिए एक साथ चुनाव होते रहे थे। हालांकि उन्नीस सौ अड़सठ और उन्नीस सौ उनहत्तर में कुछ विधानसभाओं को समय से पहले भंग कर दिया गया और उन्नीस सौ सत्तर में लोकसभा को भंग कर दिया गया। नवंबर दिसंबर में पांच राज्यों जिसमें मिजोरम, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और राजस्थान में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और इसके बाद अगले साल मई जून में लोकसभा के चुनाव होने की संभावना है। सरकार के इस कदम से आम चुनाव और कुछ राज्यों के चुनाव को आगे बढ़ाने की भी संभावना है जो लोकसभा चुनावों के बाद में या साथ होने हैं। आंध्र प्रदेश, ओडिशा, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश विधानसभाओं के चुनाव लोकसभा चुनाव के साथ होते हैं। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी और ओडिशा में उनके समकक्ष नवीन पटनायक के साथ भाजपा के अच्छे संबंध हैं। भले ही वो औपचारिक रूप से इनके गठबंधन का हिस्सा नहीं है। अरुणाचल प्रदेश में भाजपा सत्ता में है, जबकि सिक्किम की बात की जाए तो वहां सहयोगी दल का शासन है। दो राज्यों महाराष्ट्र और हरियाणा में भाजपा सहयोगियों के साथ सत्ता में काबिज है और झारखंड मुक्ति मोर्चा यानी कि झामुमो कांग्रेस शासित झारखंड में लोकसभा चुनाव के बाद चुनाव होने वाले हैं। इससे लोकसभा चुनाव का समय आगे बढ़ने की संभावनाओं के द्वार भी खुल गए हैं, ताकि इन्हें कई राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनावों के साथ ही संपन्न कराया जा सके। सूत्रों के मुताबिक शुक्रवार को यह जानकारी सामने आई है कि रामनाथ कोविंद इस कवायद और तंत्र की व्यवहार्यता का पता लगाएंगे कि देश में लोकसभा और राज्य विधानसभा चुनाव एक साथ कैसे कराए जा सकते हैं। देश में उन्नीस सौ सड़सठ तक लोकसभा और विधानसभा चुनाव तो एक साथ ही हुए हैं।
उन्होंने ये भी बताया कि उम्मीद है कि कोविंद इस संबंध में विशेषज्ञों से बात करेंगे और अलग-अलग राजनीतिक दलों के नेताओं के साथ विचार विमर्श भी करेंगे। सरकार द्वारा अठारह सितंबर से बाईस सितंबर तक संसद का विशेष सत्र बुलाए जाने के एक दिन बाद ही ये कदम सामने आया है। सरकार ने हालांकि संसद के विशेष सत्र का एजेंडा फिलहाल घोषित नहीं किया है। साल दो हज़ार चौदह में सत्ता में आने के बाद से ही प्रधानमंत्री narendra modi लगभग निरंतर चुनाव चक्र से वित्तीय बोझ पड़ने और चुनाव के दौरान विकास कार्य को नुकसान पहुंचने का हवाला देते हुए लोकसभा चुनाव और राज्य विधानसभाओं के चुनाव एक साथ कराने के विचार पर जोर देते रहे हैं, जिसमें स्थानीय निकायों के चुनाव भी शामिल हैं। रामनाथ कोविंद ने भी pm modi के विचारों को दोहराया और साल दो हज़ार सत्रह में राष्ट्रपति बनने के बाद इसका समर्थन किया था। साल दो हज़ार अठारह में संसद को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा था, लगातार चुनाव से न सिर्फ मानव संसाधन पर अत्यधिक बोझ पड़ता है, बल्कि चुनाव आचार संहिता लागू हो जाने से इन विकास कार्यों को पूरा करने की प्रक्रिया भी बाधित होती है। pm modi की तरह ही उन्होंने इस विषय पर निरंतर चर्चा करने का आह्वान किया था और इस मुद्दे पर राजनीतिक दलों के एक मत पर पहुंचने की उम्मीद जताई थी। narendra modi के नेतृत्व वाली सरकार का दूसरा कार्यकाल खत्म होने वाला है और पार्टी के शीर्ष स्तर की राय है कि वो इस मुद्दे को अब और लंबा नहीं खींचने दे सकती और इस विषय पर वर्षों तक बहस करने के बाद इसकी उद्देश्य पूर्णता को रेखांकित करने के लिए निर्णायक रूप से आगे बढ़ने की जरूरत है। पार्टी के नेताओं का ये मानना है कि मोदी के नेतृत्व में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी यानी भाजपा हमेशा लोकप्रिय समर्थन जुटाने के लिए बड़े विषयों के विचारों से प्रेरित रहती है और यह मुद्दा राजनीतिक रूप से भी पार्टी के लिए अनुकूल होगा और विपक्ष को चौंकाने वाला होगा। अब देखते हैं कि आने वाले सत्र में इस पर क्या चर्चा की जाती है, समिति का फैसला क्या होता है और क्या तमाम updates one nation one election जैसे मुद्दे पर आते हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।